Punjab national bank of state bank of India दोनों के ऐसे मोबाइल एप्लीकेशन है जिसके बारे में आपको नहीं पता। तो इस वीडियो में मैं आपको pnb bank के द्वारा व sbi bank के द्वारा जितने भी एप्लीकेशन लॉन्च किए गए हैं उनके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के साथ आपको बताने वाला हूं। इन दोनों बैंकों में कुछ एप्लीकेशन ऐसे हैं जिनके नाम आपने आज से पहले नहीं सुने होंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं pnb bank का एक ऐसा एप्लीकेशन जिसका नाम है pnb वेरीफाई। तो इस एप्लीकेशन में क्या होता है ऐसा, pnb वेरीफाई एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इसमें आईडी बनाने के बाद में आपको इंटरनेट banking व मोबाइल banking एप्लीकेशन के लिए आपको कोई ओटीपी डालने की जरूरत नहीं है। बस आपको अप्रूव व रिजेक्ट का ऑप्शन चुनना है, आप ऑटोमेटिक लॉगिन हो जाओगे। तो ये उन लोगों के लिए जो इंटरनेट banking व मोबाइल banking एप्लीकेशन का बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं, तो उन्हें हर बार ओटीपी डालने की जरूरत नहीं है। बस आप अप्रूव कीजिए तो ऑटोमेटिक लॉगिन हो जाओगे और रिजेक्ट कर दिया तो आप उसमें लॉगिन नहीं कर पाओगे। अब बात करते हैं एम पासबुक एप्लीकेशन जो आता है pnb bank के द्वारा। तो जो आप फिजिकल पासबुक की एंट्री करवाने के लिए pnb bank की ब्रांच में जाते हो, उसी प्रकार ऑनलाइन अपनी पासबुक को प्रिंट करवा सकते हो इस एप्लीकेशन में। उसके बाद में एप्लीकेशन आता है pnb one. pnb bank का मोबाइल एप्लीकेशन है, यानी आप इनसे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, जितने भी banking काम है वो सारे मैनेज कर सकते हो pnb one में। यदि आपका pnb bank में अकाउंट है तो आपको ये ऐप जरूर डाउनलोड करना चाहिए। अगला एप्लीकेशन है pnb bank का we care. तो इस एप्लीकेशन में आप कस्टमर सपोर्ट को अच्छा करवा सकते हो pnb bank का। आप इसके लिए सजेशन दे सकते हो। यदि आप कोई फीडबैक देना चाहो या कोई कंप्लेन दर्ज करना चाहो तो आप इस ऐप के माध्यम से कर सकते हो। अगला एप्लीकेशन है pnb जीनी। तो इस एप्लीकेशन को खास तौर क्रेडिट कार्ड होल्डर के लिए बनाया गया है। यदि आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो आपको इस एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करना चाहिए। अगला एप्लीकेशन है भारत क्यूआर। तो ये एप्लीकेशन मर्चेंट के लिए बनाया गया है। यदि उनकी कोई बड़ी दुकान है तो उनमें यदि pnb bank का ये क्यूआर कोड लगवा दिया तो आप बहुत प्रकार के ट्रांजैक्शन कर सकते हो, पेमेंट को रिसीव कर सकते हो। सेटलमेंट की साइकिल बड़ी अच्छी होती है, तो अगले दिन पेमेंट आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगा। तो यदि आप मर्चेंट हो तो आपको इस ऐप को जरूर डाउनलोड करना चाहिए, जिस ऐप का नाम है pnb भारत क्यूआर मर्चेंट। अगला एप्लीकेशन है भीम आधार pnb. तो आपने देखा होगा pnb bank की जो फिजिकल ब्रांच है उसके साइड में कुछ ऐसी दुकानें होती है जिन्हें हम कस्टमर सर्विस पॉइंट भी कहते हैं, सीएसपी। तो वो क्या करते हैं, आपके आधार कार्ड आपके pnb के अकाउंट से लिंक है तो वो आपके आधार कार्ड से आपके खाते से पैसे निकाल सकते हैं। तो यदि आप ऐसा काम करना चाहते हो तो आपको ये ऐप डाउनलोड करना होगा। तो ये हो गए वो एप्लीकेशन जो pnb bank के सबसे अच्छे और आपको ज़रूर उपयोग में लेने चाहिए। अब बात करते हैं sbi bank के वो एप्लीकेशन जो सबसे ज़्यादा अच्छे हैं और आपको ज़रूर यूज करने चाहिए। तो पहला एप्लीकेशन आता है yono sbi।
जिस प्रकार पंजाब नेशनल बैंक का pnb one एप्लीकेशन है, उनका मोबाइल एप्लीकेशन, उसी प्रकार स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी sbi का मोबाइल एप्लीकेशन है yono sbi. तो इसमें आप वो सारे काम कर सकते हो जो आपको एक ब्रांच में जाके करने पड़ते हैं। आप डेबिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो, अपना बैलेंस देख सकते हो, बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हो, यूजर आईडी बना सकते हो, डेबिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हो, बंद कर सकते हो, उसकी लिमिट बढ़ा सकते हो। इन पर हमने बहुत सारी वीडियो बनाई है जिनका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वो वीडियो जरूर देखिए। उसके बाद में एप्लीकेशन आती है yono SBI lite. तो ये जो yono SBI है उसका लाइटर वर्जन है। कुछ ऐसे फीचर है जो आपको इसमें नहीं मिलते हैं, लेकिन ये भी काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, इसका उपयोग आपको जरूर करना चाहिए। अगली एप्लीकेशन है SBI क्विक। तो ये एप्लीकेशन, इसमें आप भी बहुत प्रकार के काम कर सकते हो। यह खास तौर मिस कॉल banking के लिए प्रचलित है। यानी कुछ आपने ऐसा सुना होगा कि यार बैंक में एक ऐसा नंबर होता है जिन पे यदि हम मिस कॉल देते हैं तो बैंक के द्वारा हमारा बैलेंस बता दिया जाता है। इस पर हमने एक वीडियो बनाई है, जिस वीडियो का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन को चेक कर लीजिए, वहाँ पे आपको बहुत वीडियो के लिंक मिल जाएंगे, आप प्रॉपर एक एक वीडियो को देख लीजिएगा। अगला एप्लीकेशन है योना बिजनेस। तो ये जो बिजनेस करते हैं योना एप्लीकेशन के माध्यम से, जैसे बैंक अकाउंट ओपन करना और भी बहुत प्रकार के काम होते हैं, उनके लिए ये खास तौर पर योना बिजनेस एप्लीकेशन बनाई गई है। अगला एप्लीकेशन है SBI पे। तो जिस प्रकार फोन पे काम करता है, पेटीएम काम करता है, उसी प्रकार एक आपको स्पेशल यूजर आईडी बना दी जाती है आपकी, जिसे कुछ लोग यूपीआई आईडी भी कहते हैं, वो काम आप इस ऐप से कर सकते हो। अगला एप्लीकेशन है SBI सिक्योर ओटीपी। तो ये उसी प्रकार का एप्लीकेशन है जिस प्रकार मैंने आपको बताया था pnb वेरीफाई। आपको ओटीपी डालने की जरूरत नहीं है, बस आपको अप्रूव और रिजेक्ट करना है। उसी प्रकार काम कर सकते हो आप SBI में इस ऐप को डाउनलोड करके। और लास्ट एप्लीकेशन में बताना चाहूंगा SBI कार्ड। यदि आपके पास SBI bank का कोई भी क्रेडिट कार्ड है तो उसे मैनेज करने के लिए आपको SBI card app download करना होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, यदि चैनल पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।